हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने घटना चक्र का सीरीज स्टार्ट कर रखा है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए जो हम लोगों ने Indian polity अभी देख रहे हैं उसमें आज हम लोग देखेंगे Lecture 06। इससे पहले ऑलरेडी Indian polity के 5 लेक्चर अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ और भी घटना चक्र के जैसे हिस्ट्री का मध्यकालीन भारत हम लोगों ने ख़त्म कर रखा है, आधुनिक भारत ख़त्म कर रखा है, और साथ ही साथ हम लोग पैरेलल में ज्योग्राफी को स्टार्ट कर रखे हैं। तो इतने सारे सब्जेक्ट्स को हम लोगों ने देख रखा है, तो अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से ये सब देख सकते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य क्या है। देखिए, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों की बात करते हैं तो सबसे पहले तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए भाग 4 अनुच्छेद 36 से 51, और इसको लिया गया है आयरलैंड के संविधान से। ये तीन चीज़ तो आप लोगों को एकदम से याद ही रखना है, ठीक है। फिर कह रहा है कि भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। देखिए, यह जो इसका उद्देश्य है वो एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना में सहायक करना, सहायता है, जिसका संविधान निर्माता एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए प्रावधान करना चाहते थे। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का उद्देश्य नहीं है, यह पूछ रहा है। एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, हाँ बिल्कुल राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का ये उद्देश्य है। सामाजिक आर्थिक न्याय को सुनिश्चित करना, ये भी है। एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना, इसका विवरण कहीं भी संविधान के भाग 4 से लेकर अनुच्छेद 36 से 51 में इसका विवरण नहीं दिया गया है, तो यह नहीं होगा। एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना, ये बिल्कुल है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान के संदर्भ में राज्य की नीति निदेशक तत्व जो है वो विधायिका के कृत्यों पर निर्बंधन करते हैं, ये गलत है। आगे कह रहा है कार्यपालिका के कृत्यों पर निर्बंधन करते हैं, ये भी गलत है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ना तो एक ना ही दो। देखिए, राज्य के नीति निदेशक तत्वों की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो विधायिका, कार्यपालिका और संवैधानिक मामलों में राज्यों के लिए सिफारिश है। जो एम सी सीतलवाड़ थे उनके अनुसार निदेशक तत्व जो है वो कोई विधिक या कानूनी उपचार नहीं बताता है, बल्कि ये सभी राज्य क्रियाओं की विधायिका या कार्यपालिका के लिए प्रभुत्व पृष्ठभूमि का निर्माण करता है। इससे क्लियर होता है कि राज्य का नीति निदेशक तत्व जो है वो ना तो विधायकों के कृत्यों पर निर्बंधन है और ना ही कार्यपालिका के कृत्यों पर।
नेक्स्ट कह रहा है कि राज्य के नीति के निदेशक सिद्धांत तत्वों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह तत्व जो है वो देश के सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की व्याख्या करते हैं, यह जो है वो बिल्कुल सही है। आगे कह रहा है इन तत्वों में अंतर्विष्ट उपबंध किसी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय इन्फोर्सेबल नहीं है, ये भी बिल्कुल सही है, यह न्यायालय द्वारा जो है वो परिवर्तनीय नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो जो है वो दोनों सही है। यहाँ जो कह रहा है इन तत्वों में अंतर्विष्ट उपबंध जो है वो किसी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है, मतलब इसे लागू कराने के लिए न्यायालय जो है वो नहीं जाया जा सकता है। नेक्स्ट कह रहा है कि कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश जो है वो भारत के संविधान में है, तो यह जो है वो भारत के संविधान के राज्य के नीति निदेशक तत्वों में है। हाँ बिल्कुल है, क्योंकि नीति निदेशक तत्वों में कल्याणकारी राज्य की स्थापना हेतु राज्य को निर्देश दिए गए हैं। चौथी अनुसूची में नहीं है, मौलिक अधिकारों में नहीं है, प्रस्तावना में भी है, क्योंकि देखिए भारतीय संविधान की प्रस्तावना जो है वो राज्य व्यवस्था के उद्देश्यों का उल्लेख करती है। राज्य जो है वो अपने नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता तथा प्रतिष्ठा एवं अवसर की समता जो है वो उपलब्ध कराएगा, जो एक कल्याणकारी राज्य के आदर्श आदर्श का प्रतीक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि राज्य के नीति निदेशक तत्व जो है वो सहज अध्ययन के लिए निम्न में से कौन से भागों में विभाजित किए जा सकते हैं। तो सहज अध्ययन के लिए समाजवादी, गांधीवादी और उदार बौद्धिकतावादी तीनों में किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, क्योंकि देखिए राज्य के नीति निदेशक तत्वों को सहज अध्ययन के लिए समाजवादी, उदार भौतिकवादी, गांधीवादी, मानवाधिकार, सामाजिक एवं आर्थिक कल्याण विभाग, ये सब पार्टों में विभाजित किया जा सकता है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निदेशक तत्वों की प्रेरणा हमें किस संविधान से प्राप्त हुई है? तो कहाँ से प्राप्त हुई है? आयरलैंड से हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आयरलैंड से हुआ है। नेक्स्ट कह रहा है कि नीति निदेशक सिद्धांत है, तो नीति निदेशक सिद्धांतों की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये क्या है? बाध्य योग्य नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, बाध्य योग्य नहीं है। नीति निर्देशक सिद्धांत जो है वो बाध्य योग्य नहीं है, इसे न्यायालय के द्वारा परिवर्तनीय नहीं कराया जा सकता है। कौन से अनुच्छेद के द्वारा? अनुच्छेद सैंतीस के द्वारा। आगे कह रहा है कि नीति निदेशक सिद्धांत की अगर हम लोग बात करते हैं तो याद रखिएगा यह समाज की भलाई के लिए है, यह सरकार के अधिकारों को बढ़ाता है। नेक्स्ट कह रहा है भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश के शासन के लिए आधारभूत है? तो देश के शासन के लिए आधारभूत कौन है? राज्य के नीति निदेशक तत्व। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए संविधान का अनुच्छेद सैंतीस यह यह कहता है कि राज्य के नीति निदेशक तत्व जो हैं वो देश के शासन में मूलभूत हैं और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा।
नेक्स्ट कह रहा है कि समान कार्य के लिए सामान्य वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया एक क्या है? तो समान कार्य के लिए सामान्य वेतन जो है वो अनुच्छेद 39 के घ के तहत क्या है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का अंग है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि यही 29 का घ जो है वो संविधान का वो यह प्रावधान करता है कि पुरुष और स्त्री जो है वो दोनों को समान कार्य के लिए सामान्य वेतन होना चाहिए। और फिर आप लोगों ये एक चीज़ और याद रखिएगा, यही जो 39 का घ है इसी के अनुसरण के में संसद जो है वो 1976 में समान पारिश्रमिक अधिनियम भी पारित किया था। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो एक मौलिक अधिकार नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। उत्पीड़न के खिलाफ अधिकार यह मौलिक अधिकार है। समान कार्य के लिए सामान्य वेतन यह नहीं है, क्योंकि समान कार्य के लिए सामान्य वेतन का उल्लेख जो है वो मौलिक अधिकारों में नहीं बल्कि राज्य के नीति निदेशक तत्व के अनुच्छेद 39 के घ में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, समान कार्य के लिए सामान्य वेतन जो है वो मौलिक अधिकार नहीं है। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो राज्य की नीति, नीति के निदेशक तत्वों में निहित है, यह आपसे पूछ रहा है। मतलब राज्य के नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत आता है, यह आपसे पूछ रहा है। एक चीज़ तो आपको याद होगा कि मौलिक अधिकार जो है वो अनुच्छेद 12 से 35 है और 36 से इक्यावन जो है वो राज्य के नीति निर्देशक तत्व है। मतलब 36 से इक्यावन में जो निहित है वही आपसे पूछ रहा है। कह रहा है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, यह तो आप लोग पढ़ रखे होंगे, यह मौलिक अधिकार है अनुच्छेद 20 के अंतर्गत। कह रहा है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण, ये अनुच्छेद 21 के अंतर्गत क्या है, मौलिक अधिकार है। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, यह अनुच्छेद 29 के तहत मौलिक अधिकार है। फिर कह रहा है पुरुषों और स्त्रियों दोनों का समान कार्य के लिए सामान्य वेतन, यह जो है वो 39 के घ में है, यानी कि यह जो है वो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में निहित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो पंचायती राज व्यवस्था की प्रणाली की जो व्यवस्था है वो अनुच्छेद 40, जिसमें राज्यों के लिए ग्राम पंचायतों के गठन का प्रावधान किया गया है। तो यह किसमें आता है अनुच्छेद 40? यह आएगा राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन सा अनुच्छेद जो है वो पंचायत के गठन के लिए राज्य सरकार को निर्देश देता है? यह कौन सा अनुच्छेद देता है? अनुच्छेद 40 देता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 40। अनुच्छेद 40 जो है वो सरकार को ग्राम पंचायतों को संगठित करने के लिए निर्देशित करता है। इसके अनुसार राज्य ग्राम पंचायतों का संगठन करने के लिए कदम उठाएगा और उनको ऐसी शक्तियों और, और प्राधिकार प्रदान करेगा जो उन्हें स्वतंत्र शासन की इकाइयों के रूप में कार्य करने योग्य बनाने के लिए आवश्यक हो।
नेक्स्ट कह रहा है कि भारत के संविधान के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का गठन, तो भारत के संविधान के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का गठन जो है वो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि सूची एक और सूची दो को सुमेलित करना कह रहा है। अनुच्छेद 40 की बात करते हैं तो यह मैच करेगा ग्राम पंचायतों के गठन से। अनुच्छेद 41 की बात करते हैं तो इसमें कहा गया है कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार, तो यह जो है वो काम करने के अधिकार के साथ मैच करेगा। अनुच्छेद 44 जो है उसमें नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता की बात की गई है। और अनुच्छेद 48 जो है जिसमें कृषि एवं पशुपालन का गठन का बात कहा गया है, तो यह जो है वो सामने सामने ही लिखा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक। अच्छा, एक चीज़ बताइए, अनुच्छेद 48 में तो कृषि एवं पशुपालन के गठन की बात कही गई है, अगर आपसे पूछ ले अनुच्छेद 48 के क में क्या कहा गया है तो आप क्या बताइएगा? अनुच्छेद 48 के क में पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन और वन्य एवं वन्य जीवों की सुरक्षा की बात कही गई है। नेक्स्ट कह रहा है नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को कथन कारण आर कहा गया है। कह रहा है कि मनरेगा दर अर्ह परिवार के कम से कम एक सदस्य को वर्ष में 100 दिनों का रोजगार दिलाने का प्रावधान करता है। यह जो है वो बिल्कुल सही है। देखिए, जो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम है, यानी कि मनरेगा जो है वो भारत में लागू एक रोजगार गारंटी योजना है जिसको कि 2005 में लोकसभा के द्वारा अधिनियमित किया गया था। यह योजना जो है वो प्रत्येक वित्तीय वर्ष में किसी भी ग्रामीण परिवार के जो वयस्क सदस्य हैं उनको 100 दिनों का रोजगार उपलब्ध कराती है। वही कह रहा है रोजगार का अधिकार जो है वो संविधान के भाग तीन में प्रवहित है। ये भी बिल्कुल जो है वो सही है क्योंकि यह काम पाने का अधिकार, सॉरी ये जो है वो गलत होगा, भाग तीन यहाँ लिख रहा है क्योंकि यह जो है वो काम पाने के अधिकार के तहत भाग चार के अनुच्छेद इकतालीस के अंतर्गत है। ठीक है, तो पहला जो कारण जो है वो सही, सॉरी कथन जो है वो सही है और कारण जो है वो गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए सही है परंतु आर जो है वो गलत है। आगे कह रहा है कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद जो है वो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है। तो देखिए कह रहा है अनुच्छेद इक्यावन यही आंसर होगा क्योंकि अनुच्छेद इक्यावन क्या कहता है, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है। क्लियर है। अच्छा, वहीं कह रहा है अनुच्छेद 48 का क, अनुच्छेद 48 का क क्या है, अभी हम लोगों ने देखा था कि पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन और वन्य एवं वन्य जीवों की सुरक्षा। अनुच्छेद 43 की क की बात करते हैं तो इसमें उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है। और अनुच्छेद 41 की बात करते हैं तो इसमें काम, शिक्षा, लोक सहायता पाने के अधिकार की बात कही गई है।
नेक्स्ट कह रहा है कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अनुच्छेद के माध्यम से श्रमिकों की प्रबंधन में भागीदारी जो है वो सुनिश्चित की गई है? तो यह जो है वो अनुच्छेद तैंतालीस ए के माध्यम से, मतलब तैंतालीस क, जिसमें उद्योगों के प्रबंध में कम कर्मकारों के भाग लेने का अधिकार की बात कही गई है। देखिए जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था कब? 1976 में, और इसी के द्वारा संविधान के भाग चार में जो राज्य के नीति निदेशक तत्व है उसी के अनुच्छेद तैंतालीस ए जो है वो अंतः स्थापित करके यह प्रावधान किया गया था कि राज्य जो है वो किसी उद्योग में लगे हुए उपक्रमों, स्थापनाओं या अन्य संगठनों के प्रबंधन में कर्मकारों को भाग लेना सुनिश्चित करने के लिए एक उपयुक्त विधान द्वारा या किसी अन्य रीति से कदम उठाएगा। नेक्स्ट कह रहा है भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का कहाँ उल्लेख है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का उल्लेख कहाँ है? अनुच्छेद इक्यावन में। और अनुच्छेद इक्यावन आता कहाँ है? राज्य के नीति निदेशक तत्वों के सिद्धांत के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है कि भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद जो है वो भारत की विदेश नीति से संबंधित है? तो भारत की विदेश नीति से कौन संबंधित है? यही अनुच्छेद इक्यावन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा उद्योग के प्रबंधन में कर्मकारों की भागीदारी का प्रावधान किया गया है? तो अभी हम लोगों ने देखा है किसमें है, अनुच्छेद तैंतालीस के क यानी ऑप्शन नंबर बी में। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नीति निदेशक तत्वों में नहीं जोड़ा गया, यह पूछ रहा है। कह रहा शोषण से बच्चों एवं वयस्कों की सुरक्षा, तो यह किसमें है? थर्टी नाइन के च में। फिर कह रहा सामान्य न्याय तथा निःशुल्क कानूनी सलाह, ये जो है वो कहाँ है? थर्टी नाइन के क में है। फिर कह रहा समान आचार संहिता, ये किसमें है? समान आचार संहिता जो है वो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा शामिल नहीं किया गया है। यह जो था वो मूल संविधान के तहत ही अनुच्छेद चौवालीस में वर्णित था। इसको जो है वो बयालीसवां संविधान संशोधन के बाद में नहीं शामिल किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। वही कह रहा है उद्योगों के प्रबंध में श्रमिकों की भागीदारी, यह तो बाद में जोड़ा गया है अनुच्छेद तैंतालीस के क के तहत। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है संविधान निम्न में से किसके शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृत करता है? तो बच्चों के, हाँ बिल्कुल करता है, जनजातियों के भी करता है, स्त्रियों के भी करता है, दलितों के नहीं। क्योंकि देखिए संविधान की अगर हम लोग बात करते हैं तो संविधान में बच्चों, स्त्रियों और जनजातियों के शोषण के विरुद्ध के अधिकार को स्वीकृति प्रदान की गई है, जबकि दलित शब्द का संविधान में कहीं उल्लेख ही नहीं किया गया है। दलित शब्द का जब संविधान में उल्लेख ही नहीं किया गया है तो ये जो ऑप्शन नंबर फोर है वो गलत दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, केवल एक और दो और तीन।
नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो एक राज्य का नीति निदेशक तत्व नहीं है, यह पूछ रहा है। कह रहा है मध्य निषेध। मध्य निषेध अगर बात करते हैं तो यह संविधान के अनुच्छेद सैंतालीस के तहत है। फिर कह रहा है गौ संरक्षण, यह जो है वो संविधान के अनुच्छेद 48 के तहत है। फिर कह रहा है पर्यावरण संरक्षण, यह जो है वो अनुच्छेद 48 के क के तहत है। फिर कह रहा है चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, यह जो है वो राज्य के नीति निदेशक तत्व का अंग नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि देखिए चौदह वर्ष तक के आयु के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का जो उपबंध है वो अनुच्छेद 45 के तहत नीति निदेशक तत्व था पहले, लेकिन छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के बाद इसको जो है वो अनुच्छेद 21 के क के तहत अब मूल अधिकार बना दिया गया है। पहले यह नीति निदेशक तत्व था अनुच्छेद 45 के तहत, लेकिन फिर छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के द्वारा इसको अनुच्छेद 21 के क के तहत अब मूल अधिकार बना दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत जो है वो किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है। तो किस प्रकार भिन्न है? निदेशक सिद्धांत जो है वो परिवर्तनीय नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार जो है वो परिवर्तनीय है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए और अगर डिफरेंस की बात करते हैं तो और तो डिफरेंस आप लोगों को याद ही होगा कि नीति निदेशक सिद्धांत जो है वो संविधान के भाग चार में वर्णित है और कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए इसमें निर्देश दिए गए हैं। लेकिन मौलिक अधिकार की बात करते हैं तो यह भाग तीन में वर्णित है और इसमें राजकृत के विरुद्ध दिए गए सुरक्षा की गारंटी है। वहीं नीति निदेशक तत्व जो है वो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, मौलिक अधिकार जो है वो यूएसए के संविधान से लिया गया है। नीति निदेशक सिद्धांत जो है वो समाज की भलाई के लिए है, वहीं मौलिक अधिकार जो है वो व्यक्ति के अधिकार के लिए है। नीति निदेशक सिद्धांत जो है वो सरकार के अधिकारों को बढ़ाता है और मौलिक अधिकार जो है वो सरकार के महत्व को घटाता है। तो ये सारे कुछ डिफरेंस है मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निदेशक तत्व में जो आपको याद रखने होंगे। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति के निदेशक तत्वों में शामिल है, यह आपसे पूछ रहा है। मानव के दुर्व्यापार और बालाश्रम का प्रतिनिधि, यह जो है वो नहीं है, क्योंकि इसका जिक्र जो है वो अनुच्छेद तेईस एक के तहत किया गया है मूल अधिकार में। फिर कह रहा है मादक पेयों और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियों के औषधीय प्रयोजनों से भिन्न उपभोग का प्रतिषेध ये किया गया है, यह जो है वो अनुच्छेद सैंतालीस के तहत यह जो है वो राज्य के नीति निदेशक तत्व का है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, केवल दो जो है वो राज्य के नीति निदेशक तत्वों में शामिल है। नेक्स्ट कह रहा है कि निदेशक तत्व क्या है। तो निदेशक तत्व देखिए, भारतीय संविधान की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें सामाजिक आर्थिक एजेंडे को साकारित करने के लिए बाद योग और अबाध योग दोनों तरह की व्यवस्थाएं जो हैं वो समाहित किया गया है। जिसमें अगर मौलिक अधिकार की बात करते हैं तो मौलिक अधिकार है बात बाद योग, लेकिन निदेशक तत्व की बात करते हैं तो यह क्या है, अबाध योग है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान में प्रतिष्ठित प्रतिष्ठापित राज्य के नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार कीजिए। कह रहा है कि भारतीय नागरिकों के लिए सामान्य नागरिक सिविल संहिता सुरक्षित करना, यह जो है वो क्या है, यह जो है वो गलत है, यह गांधीवादी सिद्धांत। अच्छा, यहाँ पूछ रहा है कि उपयुक्त में से कौन से गांधीवादी सिद्धांत है जो राज्य की नीति निदेशक तत्वों में प्रतिबंधित होते हैं। तो भारत नागरिकों के लिए सामान्य नागरिक संहिता सुरक्षित करना नहीं, ग्राम पंचायतों को संगठित करना हाँ ये है, ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योग को प्रोत्साहित करना ये भी है, सभी कर्मकारों के लिए यथोचित अवकाश तथा सांस्कृतिक अवसर सुरक्षित करना ये नहीं है। देखिए, अगर हम लोग बात करते हैं गांधीवादी सिद्धांत पर आधारित की, तो इसमें कई प्रावधानों को नीति निदेशक सिद्धांतों के अंतर्गत शामिल किया गया है, जैसे कि ग्राम पंचायतों का संगठन अनुच्छेद 40 में, ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को व्यक्तिगत या सहकारी आधार पर बढ़ाने का प्रयास अनुच्छेद 43 में, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य दुर्लभ वर्गों के शिक्षा और अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि अनुच्छेद 46 में, स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक नशीली दवाओं, मादक पेय पदार्थों ये सब का प्रतिषेध अनुच्छेद 47 में, गाय और अन्य दुधारू पशुओं के वध पर रोक और उनकी नस्लों में सुधार का प्रयास अनुच्छेद 48, यह सब जो है वो ये सारे जो थे वो गांधीवादी सिद्धांत पर आधारित हैं। बात बाकी यह जो नहीं था, तो यहाँ क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 2 और 3 जो होगा वो आपका सही आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन होगा, बी होगा। नेक्स्ट कह रहा है निम्न में से कौन जो है वो एक राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में सम्मिलित है, यह पूछ रहा है। कह रहा है राज्य जो है वो देश के पर्यावरण के संरक्षण तथा संवर्धन का प्रयास करेगा, यही है अनुच्छेद 48 के तहत। फिर कह रहा है राज्य जो है वो किसी व्यक्ति को कानून के समक्ष समानता से मना नहीं करेगा, यह गलत है, क्योंकि आप लोग पढ़े होंगे अनुच्छेद 14 जिसमें विधि के समक्ष समता की बात कही गई है। फिर कह रहा है राज्य किसी व्यक्ति को उसके धर्म, कुल, जाति, लिंग अथवा जन्म के स्थान के आधार पर प्रभेद नहीं करेगा, यह आप लोग पढ़े हैं अनुच्छेद 15 में, और अस्पृश्यता का प्रवर्तन पढ़ रहे हैं आप लोग अनुच्छेद 17 में। तो यह जो 14, 15 और 17 है, यह सब जो कहाँ आ रहा है, मौलिक अधिकार के अंतर्गत आ रहा है, और यह जो है वो अनुच्छेद 48 के अंतर्गत राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत में है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से भारत के संविधान के किसमें पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन्य एवं वन्य जीव की रक्षा के प्रावधान पाए जाते हैं? तो केवल राज्य के निधि निदेशक तत्वों में हाँ पाए जाते हैं, केवल मूल कर्तव्यों में, मूल कर्तव्यों में भी पाए जाते हैं। यानी इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों में। देखिए, क्योंकि बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा अनुच्छेद 48 ए के तहत राज्य जो है वो देश के पर्यावरण के संरक्षण तथा संवर्धन का और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा करने का प्रयास करेगा। तो ये ऑप्शन नंबर ए तो सही है। वहीं संविधान के मूल कर्तव्यों के अंतर्गत अनुच्छेद इक्यावन ए जो है उसमें जो जी है वो यह कहता है कि भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वह प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव है, रक्षा करे और उसका संवर्धन करे, ये उसका दायित्व है। तो यानी यह मूल कर्तव्य में भी है और राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत में भी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में निम्न में से किसके बारे में, किसके बारे में संविधान शांत है? कह रहा प्रौढ़ शिक्षा, हाँ इसी के बारे में, क्योंकि प्रौढ़ शिक्षा संबंधी प्रावधान जो है वो इसमें शामिल नहीं है। कह रहा क्रमकारों के निर्वाह मजदूरी नहीं, इसका विवरण तो किया ही गया है अनुच्छेद तैंतालीस में। कह रहा है गरीबों को निःशुल्क विधिक सहायता, ये भी किया गया है अनुच्छेद थर्टी नाइन के क में। फिर कह रहा है बालकों की प्रारंभिक शिक्षा जब तक वह छः वर्ष की आयु न प्राप्त कर ले, ये भी कहा गया है अनुच्छेद पैंतालीस में। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत जो है वो संविधान में बाद में जोड़ा गया? ग्राम पंचायतों का संगठन, ग्राम पंचायतों का गठन अनुच्छेद चालीस में पहले से है। ठीक है, गोबध गौवध निषेध ये भी पहले से है। सामान्य नागरिक संहिता अनुच्छेद चौवालीस ये भी पहले से है। कह रहा मुफ्त कानूनी सलाह, यह जो है वो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के बाद अनुच्छेद उनचालीस के क में जोड़ा गया, जिसमें गरीबों के लिए मुफ्त कानूनी सलाह का प्रावधान किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है इनमें से कौन जो है वो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है, यह पूछ रहा है। मद्य निषेध सम्मिलित है, सामान्य कार्य हेतु सामान्य वेतन सम्मिलित है, काम का अधिकार सम्मिलित है, सूचना का अधिकार सम्मिलित नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, सूचना का अधिकार। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो नीति निदेशक तत्व है, यह आपसे पूछ रहा है। तो कह रहा है सामान्य नागरिक संहिता यही है, क्योंकि सामान्य नागरिक संहिता जो है वो अनुच्छेद चौवालीस नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का विवरण जो है वो राज्य के नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के विषयों की पहचान कीजिए। मद्य निषेध यह जो है वो अनुच्छेद सैंतालीस में इसका विवरण दिया गया है। फिर कह रहा है फैक्ट्रियों एवं खानों में बाल श्रम निषेध, यह जो है वो अनुच्छेद चौबीस में है। बेगार अथवा बालाश्रम निषेध यह है अनुच्छेद तेईस में, और अस्पृश्यता निषेध यह है अनुच्छेद सत्रह में। अब पूछ रहा है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत यानी छत्तीस से इक्यावन के बीच में कौन है, तो यह है सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर ए। बाद बाकी यह सब किसमें है, बारह से पैंतीस जो कि मौलिक अधिकार है।
तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, केवल एक जो है वो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों की पहचान है इसमें। नेक्स्ट कह रहा है निम्न में से कौन जो है वो एक राज्य के नीति निदेशक तत्वों में नहीं है। राज्य सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा कि पुरुष और महिलाओं को समान कार्य हेतु सामान्य वेतन, ये बिल्कुल है थर्टी नाइन के घ में। फिर कह रहा है जीविकोपार्जन हेतु पर्याप्त साधनों का समान अधिकार, ये भी है थर्टी नाइन के क में। अस्पृश्यता अनुमूलन नहीं है क्योंकि अस्पृश्यता अनुमूलन का विवरण जो है वो अनुच्छेद सत्रह में मौलिक अधिकार के अंतर्गत किया गया है। और काम हेतु न्याय संगत और मनोवाचित दशाओं में रहे, ये जो है वो अनुच्छेद बयालीस में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में ही है, तो ये भी सही है। सॉरी, तो यहाँ पूछ रहा है कि तत्वों में नहीं है तो नहीं होगा कौन, अस्पृश्यता अनुमूलन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाता है, जिस किसने कहा था? यह जो है वो के टी शाह के द्वारा कहा गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, K T Shah. Next कह रहा है भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मूल अधिकार, मूल कर्तव्य और राज्य की नीति के निदेशक तत्व। कह रहा है भारत सरकार द्वारा आरंभ किए गए जो राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम है, इसमें भारत के संविधान में उपयुक्त उपबंधों में से कौन से पूरे होते हैं? तो यह देखिए जो राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम है इसमें सिर्फ और सिर्फ राज्य के नीति के निदेशक तत्व जो है वही पूरे होते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए अब पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे, ठीक है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को ही राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम जो है वो शुरू किया गया था। और यह जो है वो राज्य के संवैधानिक लक्ष्यों, विशेषकर अनुच्छेद इकतालीस जिसके के तहत बेरोजगारी, वृद्धावस्था और लोक सहायता संबंधी निदेश की प्राप्ति की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान के भाग चार में दिए गए निर्देशित सिद्धांतों में निम्न में से कौन सा जो है वो सूचीबद्ध है, यह पूछ रहा है। समान कार्य के लिए सामान्य वेतन, यह है अनुच्छेद किसमें, थर्टी नाइन के घ में। फिर कह रहा है समान नागरिक संहिता, ये भी है अनुच्छेद चौवालीस में। छोटे परिवार का माप मानदंड ये नहीं है। और प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा ये भी नहीं है। देखिए प्राथमिक स्तर में मातृभाषा मातृभाषा में जो शिक्षा देने का विशेष निर्देश दिया गया है वो अनुच्छेद तीन सौ पचास के क के तहत है, ठीक है। यह जो है वो भाग चार में उल्लेखित नहीं है, लेकिन इसका प्रभाव जो है वो नीति निदेशक तत्व के जैसा है, लेकिन यह राज्य के द्वारा बाध्यकारी नहीं है, इसलिए यह नीति निदेशक सिद्धांत में सूचीबद्ध नहीं है। यहाँ सूचीबद्ध आपसे पूछ रहा है तो सिर्फ और सिर्फ कौन होगा, समान कार्य के लिए सामान्य वेतन होगा और समान नागरिक संहिता होगा, ठीक है।
नेक्स्ट कह रहा भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने और उसे अनुच्छन करने के लिए रखने के लिए मूल कर्तव्य को किस स्थान पर रखा गया है? तो इसको किस स्थान पे मूल अधिकार से पूछ रहा है, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने के लिए उसे अक्षुण्ण रखने के लिए मूल कर्तव्य को किस स्थान पर रखा गया है? तो यह जो है वो तीसरे स्थान पर रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, तीसरे स्थान पर। मूल कर्तव्य की बात करते हैं तो आप लोगों को याद होगा भाग चार क के अंतर्गत यह अनुच्छेद इक्यावन के क में लिखा गया है। स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर इसको भारतीय संविधान में जगह दी गई है और इसको बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा रूस के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में बयालीसवें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है? तो यह जो है वो मूल कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन ए में, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद इक्यावन ए। और जब शुरू में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था तो दस मौलिक कर्तव्य थे, फिर छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जो है वो जोड़ा गया। नेक्स्ट कह रहा मूल कर्तव्यों का उल्लेख जो है वो संविधान में कब किया गया? तो यह किया गया बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा ही भारतीय नागरिकों के लिए भारतीय संविधान के भाग चार के क में अनुच्छेद इक्यावन क शामिल किया गया और जिसके तहत दस मौलिक अधिकारों का सॉरी दस मौलिक कर्तव्यों की व्यवस्था की गई। और फिर छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो के द्वारा इसमें एक और मौलिक कर्तव्य बढ़ा दिया गया, जिससे फिलहाल इसकी संख्या जो है वो ग्यारह है। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से किसकी संस्तुति पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य शामिल किया गया है? तो किसकी संस्तुति पर किया गया है? सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति पर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, स्वर्ण सिंह समिति की। नेक्स्ट कह रहा है भारत के संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य उल्लेखित है? तो भारत के संविधान के भाग चार के क में है अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो स्वर्ण सिंह समिति उन्नीस सौ छिहत्तर के सदस्य रहे थे, यह पूछ रहा है। ए आर अंतुले, हाँ यह थे। एस एस रे ये भी थे। सी एम स्टीफन ये भी थे। हरदीप जोशी यह नहीं थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, A B और डी। आप लोग पढ़ रखे होंगे कि उन्नीस सौ छिहत्तर में संवैधानिक सुधारों पर अनुशंसा देने के लिए स्वर्ण सिंह समिति की गठन की गई थी और स्वर्ण सिंह समिति में अध्यक्ष सहित बारह सदस्य जो थे वो सम्मिलित थे।
नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के लिए मूल कर्तव्य जो है वो शामिल है? तो यह जो है वो अनुच्छेद इक्यावन क में है, भाग चार क के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है मौलिक कर्तव्यों से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है, यह पूछ रहा है आपसे। कह रहा है कि उन्हें परमा परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है, यही सही नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए मौलिक कर्तव्यों को कभी भी परमादेश के द्वारा प्रभावी नहीं बनाया जा सकता है, क्योंकि अब परमादेश क्या है? परमादेश एक रीट है जिसे कि न्यायालय जो है वो मूल अधिकारों के उल्लंघन होने पर जारी करता है। मौलिक कर्तव्य जो है वो लोगों पर नैतिक जिम्मेदारी आरोपित करते हैं, प्रशासन जो है वो इसके लिए जिम्मेदार नहीं हो सकता है। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है, यह आपसे पूछ रहा है। कह रहा है न्यायपालिका से कार्यपालिका का पृथक्करण नहीं, यह मौलिक कर्तव्य नहीं है। हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना, यह जो है, और यह कौन से अनुच्छेद इक्यावन का जो क है उसके अंतर्गत च में वर्णित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है एक नागरिक के मूल कर्तव्यों में निम्न में से कौन सा कर्तव्य जो है वो सम्मिलित नहीं है? प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसका संवर्धन, ये बिल्कुल सम्मिलित है। और ये कौन से नंबर पे है? सातवें नंबर पे है, मतलब इक्यावन के इक्यावन क के अंतर्गत छः में सम्मिलित है। फिर कह रहा है स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को संजोए रखना और उनका पालन करना, ये भी है, ये तो दूसरे नंबर पे है, मतलब अनुच्छेद इक्यावन क के ख के अंतर्गत है। फिर कह रहा है अस्पृश्यता मिटाने की ओर प्रयास करना, यह नहीं है, क्योंकि इसका विवरण जो है वो अनुच्छेद सत्रह में किया गया है मौलिक अधिकार के अंतर्गत। फिर कह रहा है वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानोर्जन तथा सुधार की भावना का विकास करे, यह बिल्कुल है, आठवें नंबर पे है, मतलब अनुच्छेद इक्यावन क के ज के तहत है। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, अस्पृश्यता मिटाने की ओर प्रयास करना जो है वो अनुच्छेद सत्रह के तहत एक मौलिक अधिकार है। नेक्स्ट कह रहा है निम्न में से कौन जो है वो भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों में सम्मिलित नहीं है, यह पूछ रहा है। देश की रक्षा करना एवं राष्ट्र की सेवा करना, ये बिल्कुल है, चौथे नंबर पे लिखा गया है इक्यावन के क और घ में। फिर कह रहा है हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझना और उनका परिरक्षण करना, ये भी है, छठे नंबर पे लिखा हुआ है, मतलब इक्यावन के क के च में। फिर कह रहा है ग्राम पंचायतों के गठन में सहायता करना, यह जो है वो मौलिक कर्तव्यों में सम्मिलित नहीं है, क्योंकि अनुच्छेद 40 के अनुसार यह जो है वो राज्य के नीति निदेशक तत्व का काम है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। वहीं सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना एवं हिंसा से दूर रखना, यह नौवें नंबर पे इसका जिक्र किया गया है, यानी अनुच्छेद इक्यावन के क के झ के अंतर्गत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकों के मूल कर्तव्यों में निम्नलिखित में से क्या है? मिश्रित संस्कृति की समृद्ध विरासत की रक्षा, हाँ यह है। सामाजिक अन्याय से कमजोर वर्गों की रक्षा, यह नहीं है। सामाजिक अन्याय से कमजोर वर्गों की रक्षा का प्रावधान जो है वो मूल कर्तव्यों में शामिल नहीं है। फिर कह रहा है वैज्ञानिक मनोदशा और खोज की भावना का विकास, यह है। और व्यक्तित्व और सामूहिक कार्यकलापों के सभी क्षेत्रों में उत्कृष्टता के लिए प्रयत्न, ये भी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, एक, तीन और चार है, लेकिन दो नहीं है। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से किस एक का संरक्षण भारतीय नागरिकों का मूल कर्तव्य है? ग्राम पंचायत नहीं, राष्ट्रीय ध्वज नहीं। अब आपको लग रहा होगा राष्ट्रीय ध्वज नहीं, हाँ देखिए इसमें जो अनुच्छेद इक्यावन के क के छ के अंतर्गत जो मूल कर्तव्यों में वन्य जीव संरक्षण तो शामिल है, तो यह तो ऑप्शन नंबर डी तो इसका सही आंसर होगा। देखिए लेकिन राष्ट्रीय ध्वज का उल्लेख तो किया गया है, लेकिन इसके कहीं भी आदर करने की बात नहीं कही गई। इसके सॉरी राष्ट्रीय ध्वज की बात उल्लेख किया गया है, इसके आदर करने की बात कही गई है, लेकिन संरक्षण करने की बात इसकी नहीं कही गई है। यहाँ आपसे पूछ रहा संरक्षण, तो यानी राष्ट्रीय ध्वज नहीं होगा। अगर आदर लिखा हुआ होता तब हो जाता। फिर कह रहा है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति, तो इसका भी नहीं किया गया है मूल कर्तव्यों में उल्लेख। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, वन्य प्राणी। फिर कह रहा है भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार करे। यह किसमें है? अनुच्छेद इक्यावन क के छह में यह संविधान के मौलिक कर्तव्यों में शामिल किया गया है, इक्यावन क के छह में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक गलत है, यह आपसे पूछ रहा है। मूल कर्तव्य जो है वो मौलिक अधि-, अधिकारों का हिस्सा है, यह बिल्कुल गलत है। फिर कह रहा है मूल कर्तव्य जो है वो मौलिक अधिकार का भाग नहीं है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है कि भारतीय संविधान के भाग चार के क में मौलिक कर्तव्य गिनाए गए हैं, ये भी सही है। और अनुच्छेद इक्यावन के ए में प्रत्येक भारतीय नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य की व्याख्या करता है, ये भी सही है। यहाँ आपसे पूछ रहा कौन एक गलत है, तो आपका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक जो है वो मौलिक कर्तव्य नहीं है। राष्ट्रगान का सम्मान करना, राष्ट्रगान का सम्मान करना मौलिक कर्तव्य है। देखिए यहाँ सम्मान करने की बात कर रहा है, ये मौलिक कर्तव्य है। राष्ट्रीय संपत्ति का बचाव करना ये भी है। राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना यह नहीं है। और प्राकृतिक वातावरण का संरक्षण और सुधार करना यह बिल्कुल है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ राष्ट्रीय महत्व के लिखा हुआ है इसलिए यह जो है वो मौलिक कर्तव्य नहीं होगा। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो भारतीय संविधान में अभी फिलहाल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। दस जो हैं वो बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए और एक जो ग्यारहवां है वो छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा जोड़ा गया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ग्यारह।
फिर नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व जो है वो भारतीय संविधान के भाग चार के क यानी मूल कर्तव्य में वर्णित नहीं है। राष्ट्रीय ध्वज का आदर करना यह वर्णित है। भारत के सभी लोगों के मध्य भाईचारों का भाव विकसित करना यह भी है। अपने माता पिता और गुरुओं का आदर करना यह जो है वो मौलिक अधि-, सॉरी यह जो है वो मूल कर्तव्य में वर्णित नहीं है। फिर कह रहा है हमारी समग्र संस्कृति का मूल्यवान धरोहर की रक्षा करना यह है, ठीक है। यही अगर पूछ देता राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना तब नहीं होता, लेकिन हमारी समग्र संस्कृति के मूल्यवान धरोहर की रक्षा करना होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो मूल कर्तव्य नहीं है। लोक चुनाव में मतदान करना यही नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक जो है वो सुमेलित नहीं है, यह पूछ रहा है। संविधान का भाग दो नागरिकता बिल्कुल सुमेलित है, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक इसका विवरण दिया गया है। तो फिर कह रहा है भाग तीन मूल अधिकार, ये भी है, बारह से पैंतीस तक इसका विवरण जो है वो दिया गया है। भाग चार राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत अनुच्छेद छत्तीस से लेकर अनुच्छेद इक्यावन तक। भाग चार मूल कर्तव्य यह गलत है क्योंकि सॉरी भाग पाँच मूल कर्तव्य यह गलत है क्योंकि भाग पाँच में संघ का विवरण दिया गया है अनुच्छेद बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक, ठीक है। वहीं मूल कर्तव्यों की बात करते हैं तो यह जो है वो भाग चार के क में है, क्लियर है। तो यहाँ गलत आपसे पूछ रहा है तो आपका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे, यह उपबंध किसमें दिया गया है? तो यह जो है वो मूल कर्तव्य में दिया गया तीसरे नंबर पे, तीसरे नंबर यानी इक्यावन के क के ग के अंतर्गत यह जो है वो दिया गया है कि भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखें। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब जो हमारा Polity का जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें हम लोग राष्ट्रपति से संबंधित सारे क्वेश्चंस को करेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। यह वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक ज़रूर कर दें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.